हालो एंड वेलकम टू पेंडलम एडियो तो दोस्तो एक बार फिर से स्वागत करता हूँ हमारे डिटेल लेक्चर सेरीज में जो की है आर आर भी एंटी पी सी के लिए तो दोस्तो आज की हमारी लेक्चर सेरीज का जो टॉपिक होने वाला है वो है चकरवर्दी ब्याज यान के कंपाउंड इंट्रेस्ट कंपाउंड एंट्रेस्ट देखिए दोस्तों कंपाउंड इंट्रेस्ट एक बहुत ही बढ़िया टॉपिक है Mostly questions आपके exam में इस chapter से आते हैं चाहे वो RRB, NTPC हो, चाहे वो आपका SSC का कोई exam हो, चाहे banking का हो किसी भी sector का exam हो, उसमें compound interest से काफी question आपके exam में पूछे जाते हैं ये आपका बहुती simple सा topic है, actually simple क्या, थोड़ा सा complicated भी है लेकिन उसको बहुत easy भी बनाया जा सकता है, इसमें आपको बस concept समझना है कि आपको किस तरीके से questions को easily solve करना है, इसमें compound interest निकालने के लिए या इस chapter में कई सारे method हैं आपके, जिससे कि आप अपना compound interest निकाल सकते हैं या अपना amount निकाल सकते हैं, जो की होता है आपका मिसेधन, तो इसमें basic basic सी term क्या है वो देख लेते हैं एक बार, सबसे पहले तो आपका मूलधन हो गया मूलधन क्या होगा? मूलधन वो रासी होती है, जो किसी से उधार ली जाती है या किसी को उधार दी जाती है, ठीक है? उसके बाद होगी आपके दूसरी दर या rate जिसे कहते हैं, rate क्या होता है? जिस rate पे आप पैसा देते हैं, यानि कि आपने किसी व्यक्ति को पैसा उधार दिया, तो उसे किसी दर के हिसाब से दिया हुआ कि भाई मैं आपसे इस हिसाब से पैसा लूँगा, जैसे किसी को सोर को उधार दिया गया, तो उसने कहा कि भाई मैं आपसे 5 रुपे हर वर्स लूँगा, तो दर वो होती है, एक साल में 100 रुपे बर मिलने वाली राशी को, क्या कहते हैं? दर कहते हैं, यह मैं आपको simple interest में बड़ी अच्छी तरीके समझा चुका हूँ, कि अगर हमें दर पता है, तो हम question को बड़ी easily solve कर सकते हैं, ऐसे ही आपका compound interest में भी है, कि अगर हमें दर पता है, तो हम उससे सारी चीज़ों को निकाल सकते हैं, तीसरी चीज़ क्या आती है? समय, समय क्या होगा? जितने समय के लिए आपने वो धंडासी उधार दी या किसी से उधार ली है, वो आपका समय हो जाता है, तीसरा होता आपका मिसरधन, चोथा मिसरधन, मिसरधन क्या होता है? मूलधन प्लस ब्याज, यहाँ पर ब्याज कुन से की बात कर रहे हैं? चकरवर्दी ब्याज की बात कर र कुछ पैसे एक्स्ट्रा पे करता है यानि कि उसने जो हमने धन्राशी उसे दी उसका इस्तमाल किया और कुछ वर्सों के बाद उसने हमें वो धन्राशी तो वापस की ही कि साथ में कुछ एक्स्ट्रा पैसा भी वापस की अब वो एक्स्ट्रा पैसा ही क्या कहलाता है आपका ब्याज क्यालाता है या एक तरीके से कहले हमारे लिए जो हमें profit मिला उस धन्राशी को देने के बाद वो profit हमारे लिए क्या क्या क्यालाता है ब्याज क्यालाता है और यहां पर ब्याज कौन से की बात कर रहे हैं चकरवर्धी ब्याज की बात कर रहे हैं तो चकरवर्धी ब्या चो ब्याज है वो धनराशी में नहीं जोड़ता था अगर 10 रुपे ब्याज है तो इस पर हर साल 10 रुपे ही मुझे ब्याज मिलता रहेगा और मेरे मुल्धन हर साल 100 रुपे रहेगा यह तो था SI का basic लेकिन CI में क्या होता है CI का मतलब ही क्या है compound का मतलब है आप उसे खटा कर रहे हैं जो आपको ब्याज मिलता है वो आप मुल्धन में जोड़ दे रहे हैं या एक तरीके से चक्र वर्धी यानि के चक्र में जो व्रधी होती रहती है यानि के जैसे यहाँ पर कोई धनराशी थी उस पर ब्याज लगा यह धनराशी हो गई तो यह जो आपका ब्याज था यह भी क्या होता है इस धनराशी में आपका जुड़ जाता है यानि के मुल्धन में आपका जो ब्याज होता है वो add हो जाता है तो इस तरीके से आपका compound interest चलता है कि हर साल जो है ब्याज मुल्धन में आपका add होता रहता है तो जो आगे वाली धन्रासी मिलेगी वो क्या कहलाएगी वो हमारा अगले साल के लिए मूलधन हो जाती है जैसे आप एक चोटी सी बात से समझे सो रुपे आपने धन्रासी किसी को उधार दी और दस परतिसत के चकरवर्दी ब्याज पर अगर उधार दे रहे हैं तो दस परतिसत का क्या मतलब है कि एक बटा दस यानि के अगले वर्ष जो हमें ब्याज मिलेगा एक साल के बाद सो का एक बटा दस यानि के दस रुपे ब्याज मिलेगा अब दस रुपे तो हमें ब्याज मिल गया, लेकिन हमारा मुन्धन क्या है, 100 रुपे है, तो अगर हमें मिस्रधन देखना चाहूं, कि मिस्रधन कितना हो गया, तो मिस्रधन कितना हो गया, 100 प्लस 10, यानि कि 110 रुपे, ये हमारा एक साल बात जो है, हमारी धन्रासी हो जाएगी अब दूसरे वर्ष के लिए हमारा मूलधन क्या हो जाएगा ये 110 रुपे हमारा दूसरे वर्ष के लिए मूलधन हो जाएगा इसी प्रकार अगले साल दूसरे वर्ष इस पे 10% के रेट से आपका ब्याज लगेगा, तो 10% के rate से अगर मैं देखूँ तो कितना लगेगा 11 रुपे ब्याज लगेगा, तो 11 रुपे मैं 110 में जोड़ दूँ, तो कितना बन जाएगा, 121 रुपे ये 121 रुपे क्या हो जाएगी तीसरे वर्स के लिए हमारा मूलधन हो जाएगा, तो इस तरीके से जो है ब्याज हर साल, वो मूलधन में एड़ होता रहता है, तो यह है आपका चकरवर्ती ब्याज, और कुछ नहीं है इस ब्याज में इसको सीखने के बहुत सारे तरीके हैं वो तरीके हम पर्टिक्लर कोशन के एसाब से देखेंगे कि कौन सा तरीका किस कोशन को जल्दी से जल्दी सौल करने के लिए इस्तमाल किया जाना चाहिए, जैसे एक तो आप का जैसे आप कहते हैं कि दस परसेंट की रेट दी हुई है, तो दस परसेंट को देखूं, तो धन्रासी 100 और 11, 11, 12 हो जाती है एक तो ये तरीका है आपका रेशो वाला, कि इसमें आपने सीधा 10 से 11 किया, पहले साल और दूसरे साल फिर 10 से 11 होगी वो धन्रासी, तो ये हो जाएगा आपका 100 से 11, 12, आपने देखा दो वर्स बाद भी हमारी धन्रासी कितनी होगी ती 121 होगी, तो एक तो ये तरीका है आपका यूज करने का इस तरीके से हमें क्या पता चलता है कि हमारी धन्रासी जो होती है या जो हमें भ्याज मिलता है उस पे हमारा रेशो जो है वो समान रहता है हर टाइम जैसे हमने देखा कि पहले साल 100 था अगले साल 110 हो गया था उससे अगले साल कितना? 121 हो गया था अब देखिए अगर रेशो की बात करते हैं हम तो इन दोनों के बीच रेशो क्या है? आप कहोगे जी 10 और 11 का रेशो है पहले वर्ष का मूलधन और मिसरधन के बीच अनुपात क्या है? 10 अनुपात 11 है ऐसे ही अगर मैं इन दोनों के बीच बात करूँ तो 11 से आप इसे काटोगे 10 और 11 से 11 एक्सवे किस तो इनके बीच भी क्या है अनुपात? 10 और 11 का अनुपात है तो यहां से एक बात समझने को मिलती है कि चकरवर्दी ब्याज के अन्दर जो हमारी धनरासी होती है उनके बीच हर वर्ष समानुपात चलता और यह कब चलेगा? जब जो हमारा टाइम पिरेड है वो सेम होगा जैसे यहां पर एक वर्ष था हमारा तो यहां पर भी एक वर्ष है तो एक वर्ष में जितना रेशो होगा वो ही अगले वर्ष भी होगा अगर यहां पर दो वर्ष होता तो आगे का जो रेशो होगा वो भी दो वर्ष के साथ ही बराबर होगा तो इस तरीके से हमारी वर्स की जो time period है वो हमारा same होना चाहिए तब ही आपका ratio जो है वो equal रहता है एक तो ये तरीका हो गया इस question को करने का एक तरीका क्या आप graph या t tree बनाते हैं उस तरीके से भी इसको कर सकते हैं तो देखे graph method से आप इस question को कैसे करेंगे देखते हैं तो देखे दोस्तो graph method या tree method का इस्तमाल कैसे आप कर सकते हैं जैसे मेरे पास कोई धन्रासी है 1000 रूपे तो अब यहाँ पर आपको rate दी भी है 10% की 10% वार्षिक चकरवर्थी ब्याज की आपकी दर है तो क्या करते हैं कि पहले साल मैं देखूं तो इस पे एक बटा दस लगेगा तो कितना हो जाएगा 100% अगले साल आप देखोगे तो इस पे तो लगेगा ही लगेगा एक बटा दस कितना 100% साथ में इस पे भी लगेगा एक बटा दस तो यहाँ पर कितना आ जाएगा 10 यह तो होगई केवल 2 साल की बात कि 2 साल में मुझे ब्याज कितना मिल रहा है 100, 200 और 10, 210 रुपे लेकिन जब 3 साल की बात करते हैं तो 3 साल क्या होगा इस पर लगेगा ही लगेगा 100 रुपे 7 में इस पर भी लगेगा 1 बटा 10 कितना 10 इस पर भी लगेगा 1 बटा 10, 10 फिर इस पर भी लगेगा 1 बटा 10 यानि के 1 अब देखिए यह 3 में थोड़ा सा 3 वर्स या 4 वर्स के लिए थोड़ा सा मुझकिल हो जाता है समझना तो इस वाले इस ग्राफ की बजाए आप इस वाले ग्राफ का इस्तमाल करें जैसे हमारे पास है 1000 रुपे की धन्राशी ठीक है अब 10% हमारा रेट है मतलब 1 बटा 10 अब पहले साल है तो यहां से आप बड़ी easily देखेंगे कि कैसे आपको यहां पर कुछ भी confusion नहीं होने वाली है अगर इसका एक बटा 10 करता हूँ तो कितना आता है? 100 आता है अगर आप इसका एक बटा 10 कर रहे हैं 100 आ रहा है तो दूसरे साल की बात करेंगे जितनी उपर राशी रहती चली जाएगी हमें हमें सिर्फ उनको ही अपना चकरवर्दी ब्याज उन पर लगाना है या rate उन पर लगानी है तो इस पर लगेगी और इस पर लगेगी तो 2 पर लगा दीजे 1000 पर तो 100 लगेगा ही लगेगा इस 100 पर कितना लगेगा? 10 लग जाएगा अगर तीसरे साल की आप बात करते हैं जितने भी उपर राश्या हैं हमारे पास इन सब पर आपको एक बटा 10 लगाना है या जितने भी आपके पास amount होगा यहां पर सबका एक बटा 10 या उन पर rate लगानी है तो लगा दीजे 1000 पर लगाओगे तो 100 तो आना ही आना है इस 100 पर लगाओगे तो 10 आएगा इस 100 पर लगाओगे 10 आएगा और इस 10 पर लगाओगे 1 आएगा तो इस वाले method से क्या होगा आपको confusion ने रहेगी आपको यहां पर पता रहेगा कि हमारे पास कितना amount कहां से आया है या किस सरीके से कैसे हमने calculations की है इस वाले में थोड़ा confusion हो सकती है आपको हो सकता है कि कोई एकाथ term बीच में आपकी छोड़ जाए तो आप इस वाले method का इस्तमाल करें यहां पर एक छोटी सी बात और समझने के लिए है आपके पास कि यहां पर आपने देखा पहले साल ब्याज मिला मैं इसे A मान लेता हूँ तो देखे यह A तो यहां पर सेम ही हर साल यहां पर मैं इसे B मान लेता हूँ दूसरे साल जब यह 100 पे पर ब्याज लगाता तो जहां B सेम है उसे B मान लेते हैं और जहां पर यह अलग है यह C ये इस B पे भी आपका interest है, इसको मैं मान लीता हूँ, C. तो आप यहाँ पे देखेंगे कि second year में जो हमें ब्याज मिल रहा है, वो क्या मिल रहा है? वो मिल रहा है आपको 2A plus B. ऐसी third year में हमें ब्याज कितना मिल रहा है? आप देखेंगे 3A plus 3B plus C. 3A plus 3B plus C. ऐसी fourth year में निकाल सकते हैं, ऐसी five years में निकाल सकते हैं, तो एक तरीका ये भी हो सकता है, अगर ये चीज आपको याद है, तो आप यहाँ से भी अपने questions का direct answer निकाल सकते हैं, वो कैसे निकालना है? आप देखिए, जैसे 1000 रुपे की हमारे पास धन्रासी थी और 10% का rate था, तो आपको कुछ नहीं करना, 3 वर्स के लिए निकालना है, तो हमारे पास पता A, B, C, 3 value आनी है, तो 3 value के लिए हम 3 बार उसका rate निकाल लेते हैं, या 3 बार उसको वारस एकदर हम वहाँ पे निकाल लेते हैं, तो 1000 को 3 बार करते हैं, तो 1 बटा 10 करेंगे, पहली बार कितना आजाएगा? 100, इसका फिर एक बटा 10 करेंगे कितना आजाएगा 10 इसका फिर एक बटा 10 करेंगे कितना आजाएगा 1 तो आप A ये आ गई, B ये आ गई, C ये आ गई तो आपको कुछ नहीं करना है अगर 3 वर्सों का ब्याद निकालना है आज आजाएगा तो इस method का भी आप अगर इस तरीके से आपको याद है तो आप calculation को और थोड़ा सा short कर सकते हैं या आपने जो आपने part को थोड़ा लंबा कर दिया है, solve करने में उसको थोड़ा सा छोटा कर सकते हैं चलिए इस method पर एक आद question देख लेते हैं कि इस method से आप एक आद question को कैसे कर सकते हैं तो देखे दोस्तों यह आपका पहला question बिल्कुल basic से लेके चलेंगे, हर एक चीज को लेके चलेंगे साथ में ताकि आपको basic जानकारी भी पता चल सेके कि आपको किस तरीके से approach करनी चाहिए questions को बाद में हम देरे देरे high level पे चलेंगे बिल्कुल tough level के questions भी देखेंगे और अच्छे-चे questions आपको इस वीडियो में देखने को मिलेंगे चले देखेंगे पहले questions को यह आपकी screen पर यदि किसी धन्रासी का साड़े 12% वारसिक दर से दो वर्स का चकरवर्दी ब्याज 510 रुपे हो तो वह धन्रासी ग्यात करो कितनी होगे चले देखेंगे इस question को आप कितने तरीकों से कर सकते हैं यह भी देख लेते हैं और सबसे बढ़िया तरीका क्या हूना चीह था इस question को सोन करने का वो भी देख लेते हैं आपको धर दी हुई है कितनी साठे बारा परतिस थे ठीक है और 2 वर्सका आपको चकरवर्दी ब्याज भी दिया हुआ है वो कितना दिया है 510 रुपी अब देखिए यहां करने के दो तरीके हैं आपके पास करने के दो तरीके वैसे ज़ाधा भी है लेकिन दो तो में तरीके हैं, जैसे दर आपको यहां साड़े बारा परसेंट दी है, तो साड़े बारा परसेंट को आप क्या लिख सकते हैं, बारा दोनी 24 और एक 25 बटा 2 यानि कि एक बटा 8, यह आपको याद रहनी चाहिए, यह मैंने आपको परसेंटेज में भी बताय था कि इनको fractions में आपको याद होना चाहिए, देखते ही आपको पता चल जाना चाहिए कि इसकी value कितनी होगी, कि इसकी value कितनी होगी, एक बटा 8, यानि कि आप कह सकते हैं कि 8 अगर धन्रासी है तो उस पे एक वर्स में कितना ब्याज मिलता है, एक रुपय ब्याज मिलता है, त आप दूसरे वर्स की बात करते हैं, तो क्या हो जाएगी फिर से 8 से 9 हो जाएगी, तो आपने देखा कि 2 वर्स बाद अगर धन्रासी मुझे देखनी है, कुल कितनी हो जाएगी, तो कितनी हो जाएगी, 8, 84, 99, 81, या आप इसे direct भी लिख सकते थे, जब 2 वर्स की बात होती ह तो जब 8, 9 की पहले वर्स थी, तो अगले वर्स इसका direct square कर दीजे, तो ये इतनी चीजे लिखने की आपको जरुवत नहीं पड़ेगी, direct आप 8, 84 और 9, 81 आप डारेक्ट लिखे, अब ये तो है आपका क्या मूलधन, और ये है आपका क्या मिसरधन, क्योंकि इसमें आपका ब्याज जुड़ा हुआ है, आपको पता है मिसरधन में से अगर मूलधन माइनस कर देते हो, तो क्या प्राप्थ होता है मुझे, ब्याज प्राप्थ होता है, तो ब्याज कैसे हुगा, IKAC में से 64 जाएंगे, कितना बचेगा 17, आपके 17 यूनिट क्या है, यहापे compound interest की है, चकरवर्दी ब्याज की है, अगर यह 17 यूनिट आपकी चकरवर्दी ब्याज है, तो सवाल में इसकी कीमत आपको 510 रुपे दी गई है, तो एक यूनिट की value कितनी हो जाएगी, 30 रुपे, जब एक यूनिट की value 30 है, तो आपसे पूछा गया गया है, आपसे धनासी पूछ 20 रुपे यह क्या हो जाएगी, यह वो आपकी धनासी हो गई, जो आपने ब्याज, जिस पर चकरवर्दी ब्याज कितना मिलता है, 510 रुपे, एक तो यह तरीका हो गया, आपका इस question को solve करने का, दूसरा तरीका क्या हो सकता था, यदि आप rate देखें, आपने rate देखी, कितन मूलधन को अपने को मान लेते हैं, तो देखिए, अगर यहां पर जितने वर्स की बात होती हैं, उस हिसाब से अपने मूलधन को मान के चलते हैं, यहां पर दो वर्स की बात है, तो आप जो rate का नीचे वाला मूलधन होता है, उसका क्या कर दीजे, अगर आप उसका square कर देत के लिए इसका एक बटा आठ करेंगे तो आठ, दूसरे वर्स के लिए आठ तो रहे गई, इस आठ का कितना आ जाएगा, एक आ जाएगा तो टोटल मैंने देखा, आठ और आठ 16 और एक 17, 17 उनिट किसके बराबर दी हुए है, 510 10 उनिट के बराबर दी है, तो एक उनिट की वैल्यू आगई 30, अगर एक उनिट की वैल्यू तीस है, तो 64 की वैल्यू कितनी हो जाएगी, 19 20 उनिट रुपे, आप इस तरीके से भी इस कोश्चन को solve कर सकते हैं, जो आपको तरीका अच्छा लगता है, आप उस तरीके का इस्तमाल करें, दोनों तरीके बढ़िया हैं, लेकिन ये वाला जो तरीका है आपका, ये वही पर कामियाब है, जहाँ पर आपको fraction value छोटी दी गई हो, अगर fractions value बढ़ी आ जाती हैं, तब फिर आप अगर multiplication करते हैं, तो आपको काफी time लग जाता है, ऐसे type के question को solve करने में, तो फिर वहाँ पर आपको क्या ये वाला process आपको इस्तमाल करना चाहिए, आप इस process का इस्तमाल करके easily questions को solve कर पाएंगे, चलिए next question देखते हैं, तो शेली दोस्तों ये रहा next question आपकी screen पर, आपसे कहारा है किसी धनरासी पर 5% वार्सिक ब्याज़दर से 3 वर्स में 1261 रुपे चकरवर्दी ब्याज़ के रूप में प्राप्त होते हैं, तो वह तो अब देखिए, आप ये कह सकते हैं कि 20 रुपे से पहरे वर्स 20-21 हो जाएगा, अब अगले वर्स भी 20-21 होगा, मुझे निकालना कितने वर्स होगा है, 3 वर्स होगा तो मैं direct क्या करता हूँ, उसका cube कर लेता हूँ, तो आप पहेंगे 20 का cube हो जाएगी, तीन वर्स बाद और ये 21 का cube हो जाएगी अब देखिए, अगर आप इस method से इस question को solve करना चाहते थे तो यहाँ पे तो आप easily निकाल लेंगे कि भई 8000 हो जाएगा, लेकिन अगर 21 का cube आपको नहीं पता है तो आप फिर इसे calculate करेंगे और जिसमें आपका काफी time waste होने वाला है, तो इस method का इस्तमाल आप वहीं पे करें जहाँ पे आपको छोटी fractions value दी गई हो, तो यहाँ पे हम अपने उस वाले method का इस्तमाल करते हैं, जिसमें हम इसको क्या मान लेते हैं, मूलधन को हम जितने वर्सों का ब्याज निकालते हैं, उतनी हम उसकी power कर लेते हैं, तो जैसे यहाँ पे तीन वर्सों को निकालने हैं, तो 20 की cube हमने क्या मान लिया, अपना मूलधन मान लिया, तो कितना हो जाएगा यह? 8000 अब 8000 हमारा हो गया, मूलधन अब हमें इस पर क्या निकालना है? हमें इस पर ब्याज निकालना है, क्योंकि हमें questions में ब्याज दिया हुआ है तो देखिए, पहले वर्स क्या होगा? एक बटा 20 होगा, तो कितना बचेगा? 400 सेकिंड वर्स का आप निकालेंगे तो कितना हो जाएगा? 400 और साथ में इसका एक बटा 20 निकालेंगे तो 20, अब तीसरे वर्स की बात करते हैं, तो कितना आ जाएगा? 400 तो रहे गई, इस 400 का 20 आ जाएगा, इस 400 का फिर से 20 और इस 20 का एक हो जाएगा तो यह आपका टोटल आ गया तीन वर्सों का ब्याज अब तीन वर्सों का ब्याज आप इसे एड कर लीजे कितना आ जाएगा चारती है बारा सो और बीचती है साट और एक सट या निके बारा सो इक सट आ गया क्या आपका कुल चकरवर्दी ब्याज और कुश वो ही हमारा मुलधन हो जाएगा क्योंकि यहां पर एक उनिट की वैल्यू एक रुपए हमारी निकली है तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? आठ हजार रुपए वो धन्रासी थी जिस पर तीन वर्स में 1261 रुपए हमें ब्याज प्राप्त होता था तो देखिए आप इस questions को ऐसे भी कर सकते थे यदि आपको याद हो कि मैंने 3A प्लस 3B प्लस C बताया था आपको तीन वर्स का खुल चकरवर्ती ब्याज तो आपको बस करना था आठ हजार आपने सोच लिया कि वे 20 की क्यूब हमारा 8000 क्या होगा? हमारा मुलधान होगा तो एक बटा 20 करेंगे तो कितना आएगा? 400 तो तीन गुणा 400 एक की वेल्यू 400 आ गई फिर 400 का आप एक बटा 20 कर दिजे कितना हो जाएगा? 20 हो जाएगा तो तीन गुणा 20 हो जाएगा तो आप इनको बड़ी easily आप अपने tree को भी थोड़ा छोटा कर सकते हैं या इस graph वाले method को भी थोड़ा छोटा करके आप इस value इस form में लिखके अपने time को बचा सकते हैं तो इस तरीके से आप इस question को बड़ी easily solve कर लेते हैं चलिए इसी पर based आपके next question को देखते हैं थोड़े basic से question इसलिए करा रहे हैं क्योंकि साथ में उन students को भी लेके चलना है जो ये वीडियो पहली बार देख रहे होंगे या जिन्होंने अभी preparation अपने start की है उनको भी थोड़ा basic के बारे में पता होना चाहिए चलिए next question देखते हैं तो आपको rate पता चल गया कितनी है साथ सही एक बटा दो प्रतिसत और साथ में आपको यहां पर principle भी दिया हुआ है चोंशट सो रुबे और आपसे CI पूछा है क्या होगा दो वर्स का टाइम गया है आपको दो साथ अब इस question को आप वैसे भी कर सकते हैं कि साथ साथ दोनी चोदा और एक पंदरा पंदरा वट्टे दो परसेंट दिया हुआ आपको यदि आप इसे fraction में तोडएंगे तो कितना आ जाएगा पांश यह पंदरा और बीस बीस दोनी चालिस तीन वटा चालिस आ जाएगा अब आप देखें 40 से धन 43 होता है तो 40, 43 और square करेंगे तो काफी बड़ी-बड़ी value आपकी आ जाएगे तो इस method को छोड़ते हुए हम क्या करते हैं डारेक्ट हम यूज करते हैं इस type के questions में आप डारेक्ट भी यूज कर सकते हैं 6400 आपका amount था 6400 आपका amount है तो 15 बड़े 2 को आपने क्या लिखा 3 बड़ा 40 लिखा तो अगर मैं पहले साल का ब्याज देखना चाता हूँ तो इसका 3 बड़ा 40 कितना हो जाएगा इसका 3 बड़ा 40 कर दीजिए 10 से 10 कर जाएगी 4 से आपको 16, 160, 16, 13, 48 480 रुपय आपका पहले साल ब्याज मिलेगा दूसरे साल की बात करें तो 480 तो मिलेगा ही मिलेगा साथ में इसका 3 बड़ा 40 लुर कर दीजिए इससे कर जाएगा 4 से 12, 14, 48 और 12, 36 36 यह हो गया आपने देखा यहाँ पे टोटल कितना amount हो जाएगा आपका 0, 8, 8, 16 और 9, 960 और 36 हो जाएगा तो यह आगया 996 यानिके 960 रुपय तो कुछ questions को आप बिल्कुल basic तरीके से भी करेंगे तब भी आप उन्हें easily time saving के साथ बड़ी easily solve कर पाएगे तो इस type के questions को आप ऐसे solve कर सकते हैं या अगर वैसे solve करना चाते हैं तो simple सी बात है आपको यहाँ पे 40 दिया गया है तो फिर आपको इसका square मानना पड़ेगा आपको इसका square मानके अपने मूलदन को मानेंगे फिर आप उसका 3 बटा 40 करके आप उस process से भी इस question को निकाल सकते हैं और उसे निकालने की एक बार try जरूर करें चलिए next question देख लेते हैं तो देखिए दोस्तों यह रहा आपका next question आपकी screen पे किस वार्षिक चकरवर्दी ब्याच की दर से धन्रासी रुपे 2.04 दो वर्सों में 2.500 हो जाएगी तो आपको यहाँ पे क्या rate of interest निकालना है आपको दिया हुआ है कि कोई धन्रासी है 3.04 रुपे वो दो वर्सों में कितनी हो जाती है 2.500 रुपे हो जाती है तो देखिए जो धन्रासी है आपकी 2.04 यह दो वर्स बाद क्या हो जा रही है 25 रुपे हो जा रही है तो यहाँ पर आपको क्या निकालना है? दर निकालना है कि दर क्या रही होगी? यह rate of interest क्या रहा होगा? इसमें आपको सिर्फ यहाँ पर दो चीज दी गई है एक तो आपको principle दिया गया है और यहाँ पर यह मिसरधन दिया गया है कि उस पर व्याज कितना लगा है लेकिन आप इस ट्राइप के questions को कैसे solve करेंगे? देखिए CDC बात है, हम मैंने आपको बताया था कि दो वर्स की बात होती है तो आप जब भी हमारे पास rate हुआ करता था तो आप क्या करते थे? जैसे rate कोशन में, अगर 2 वर्स दिया है तो आपको क्या करना है? उनका नख करना है. यहाँ हम here square करते थे, तो आपको क्या…! क्या करेंगे? अनका square root निकालेंगे अगर 3 वर्स की की बात होती तो आम यहाँ पे cube करते तो वैसे ही चार से कट जाएगा ये भी चार से कट जाएगा तो चार से काट लेते हैं से चार पंजे 20, 30, 4, 78, 22, 24, 24 और ये कितनी बार कट जाएगा चार चिक 24, 10, 2, 5, 625 यानि आपने देखा कि ये 576 और ये 625 अब क्या करना ये 2 वर्स का है तो हम इसका स्क्वेर रूट निकाल लेते हैं तो हमने दोनों तरफ क्या किया स्क्वेर रूट कर दिया आपको पदा है ये 24 का वर्गमूल होगा और ये 25 का आपने देखा अब ये किस की बात हो गई ये एक वर्स की बात हो गई है जैसे ही हमने यहाँ पे स्क्वाइर रूटि लिया, तो अब यह कितने के व Worlds की बात करने लगा एक वर्स में। अब एक वर्स में क्या हो रहा है, 24 से धन अमारा कितना हो रहा है? 25 हो रहा है, यानि कि इस धन पे कितना ब्याज मिल रहा है? तो आप कहेंगे ब्याज हमें मिलना है एक रुपे का और एक वर्स का ब्याज आपको ये भी पता होना चाहिए कि एक वर्स का साधरन ब्याज और आपका चकरवर्ती ब्याज समान रहता है तो जब एक वर्स के ब्याज की बात आएगी तो आप बड़ी इसली यहाँ से rate निकाल सकते हैं क्योंकि जो हमारी rate यह दर होती है आपको पता है कि वो एक साल में मिलने वाला मूलधन पर जो आपका ब्याज है वो होती है ठीक है तो यहाँ पर एक रुपए ब्याज मिला है आ यानिके चार साही एक बटा छेंप परती सर्थ तो यह क्या रही होगी यह आपकी वहाँ पर दर रही होगी तो इस टाइप के questions को आपको इस method से solve करना है कि यदि जहां भी आपको दो वर्स की बात हो तो आप वर्गमून निकाले अगर तीन वर्स की बात आती है तो आप वहाँ पर cube root निकालेंगे और इस process का use करके इस टाइप के questions को आप easily solve कर पाएंगे चलिए next question देखते हैं तो देखिए दोस्तों यह आपका next question आपकी screen पर किस वार्षिक चकरवर्दी ब्याच की दर से धन्रासी रुपे 8,000 दो वर्सों में रुपे 8,820 हो जाएगी यहाँ पर भी आपको same वही process use करना है क्योंकि यह last वाले question जैसा ही question है ताकि यह आपकी practice के लिए है ताकि आप जल्दी से जल्दी questions को निकालना सेख सकें अब यहाँ पर 8,000 दिया है आपको और यह 8,820 हो जाती है कितने दो वर्सों में अगर दो वर्सों में 8,000 से 8,820 हो जाती ह है तो मुझे पता है इनका square root निकालना है यानिके इनका वर्गमूल निकालना है लेकिन आप इनका वर्गमूल तो नहीं निकाल सकते है जहां पर जितनी कटती है उतनी value आप इसमें से काट लीजे एक 0 से एक 0 से लिएगी 2 से कट जाएगा तो यह 400 हो जाएगा और ही हो जा रूट निकाल लीजे यह कितना हो जायेगा यह 20 हो जायेगा और यह 21 अब देखिए यहां से यह जो 20 से 21 धन हो रहा है यह कब की बात एक वर्ष में एक वर्ष में 20 से 21 हो जाता है तो कितना प्रतिसक्त इसकी वार्षिक धर रही होग이 देखिए इस टायिप का के कुशंत त आपको मैंने आपको बदाया था कि इसमें जो है ratio same रहता है और ratio same रहने का मतलब है कि जो आपका पहले से दूसरे वर्स के बीच ratio होगा वही ratio आपका दूसरे से तीसरे के बीच होगा वही तीसरे से चोते के बीच होगा तो देखे इसमें दिखा देता हूँ आपको देखे पहले वर्स की जब बात की थी हमने तो पहले वर्स में क्या हो रहा था 20 से 21 हो रहा था तो ये आगे जब इसकी बात होगी दूसरे वर्स की तब भी क्या होगा ये धन 20 से क्या हो जाएगा ये 21 हो जाएगा इन दोनों के बीच भी amount या ratio यही रहेगा 20 से 21 अब आप देखें 20 से 21 अगर हो जाता है तो यहाँ पर क्या amount हो जाएगा अब last में जो हमारा amount था वो क्या था? 8000 से 8820 था क्या इनके बीच यही 20 से 21 वाला relation है? यह हमें देखना है लेकिन यह दो वर्स की बात हो रही है दो वर्स की बात हो रही है अगर मैं यहाँ पर इनका ratio टोटल निकालना चाहूं तो कितना आ जाएगा? 20 से यहाँ multiply होगी और यहाँ 21 से multiply होगी तो 21-21 के आप multiply करेंगे तो 441 और यह आपका 400 तो आप देखें 400 और 441 का है ratio के इनके बीच 2 वर्स के बीच में तो यहाँ पर देख लीजे जो हमने निकाला था 400 और 441 निकला था हमारे 2 वर्स के बीच में ratio तो यह ratio पे ही depend करता है आपका इस type के questions की आपको उनके बीच ratio निकालना होता है चलिए next question देख लेते हैं इसी पे base तो चलिए दोस्तों देखते हैं अपने next type के question को यह आपकी screen पे किसी वार्सिक दर से रुपे 1500 का दो वर्स का चकरवर्दी ब्याज कितना है 499.40 पैसे तो व्याज की वार्सिक दर ज्यात करनी है आपको व्याज की वार्सिक दर कितनी होगी देखिए अगर इस type के question आपको exam में मिलते हैं जिसमें आपको principle दिया है दो वर्स बाद आपको चकरवर्दी व्याज दे दिया या आपको यहाँ पर यह भी दे दिया जाता कि 2 वर्स बाद यह मिस्तिर धन इतना हो जाता है तो इस तरह के questions में आपसे rate पूछी जाती है कि क्या rate of percent रही होगी तो इस type के questions में अगर इस 2 वर्स दिया हो या 3 वर्स दिया हो तो इस type के questions में आपको क्या करना है जैसे आपको पता है चकरवर्दी भ्याज का जो formula होता है वो क्या होता है? वो में लिक देता हूँ एक बाप amount बराबर होता है principle into 1 plus r upon 100 का की power t या n या आपके t क्या होता है? आपका time होता है जब भी आप time 2 वर्स होगा तो आप इसका square कर देते हैं एसे अगर time क्या होता है? आपका 3 वर्स होता है तो क्या कर देते हैं? इसका cube कर देते हैं तो मैं अगर यहां से आपको एक relation निकालना चाहूँ कि 1 plus r upon 100 की power t बराबर क्या होगा? amount upon principle यानि कि जो मिसरधन होगा और जो आपका मूलधन होगा उसके बीच हमने ratio देख लिए कि क्या ratio होगा? अगर यहां पर time 2 वर्स होता है तो हम क्या करते हैं? इसका under root निकाल लेंगे. अगर यहां पर time 3 वर्स होगा तो हम क्या निकाल लेंगे? इसका cube root निकाल लेंगे. तो इस type की questions में आप यहां से दर बड़ी आसानी से निकाल सकते हैं. यानि के हम सबसे पहले क्या काम करेंगे? जो हमारा मिसरधन होगा और जो हमारा मूलधन दिया होगा आपको उन दोनों के बीच अनुपात देख लेंगे कि उन दोनों के बीच अनुपात क्या दिया होता है या क्या अनुपात आएगा उसके बाद हम उसका अगर 2 वर्स दिया होगा तो square root यादे कि वर्णमूल निकाल लेगे अगर 3 वर्स दिया होगा तो उसका cube root यादे कि घंपूल निकाल लेगे चलिए देखते हैं दोनों के बीच क्या ratio आता है तो देखिए दोस्तों आपको दिया हुआ है धनासी कितनी है आपकी 1500 है और आपको मिसरधन चकरवर्दी ब्याज कितनी है दिया 449.40 पैसे अब देखिए मिसरधन निकालने के लिए मुझे ब्याज इसमें जोड़ना पड़ेगा तो मैं इसे जोड़ दूँगा कितना हो तो आपको पता चल गया यह तो है आपका मूलधन और यह है आपका मिसरधन अब यहाँ पर इंदोनों को बीच मुझे रेशो निकालना है कि क्या रेशो होगा तो सबसे पहले मैं क्या करता हूं पॉइंट हटाता हूं और 2-0 लगा देता हूं 1-0 से 1-0 कट जाएगी अब देखना यह किस-किस से कटता है चलिए देखिये 9-9-4-8-9 यानि कि संक्या 9 से कट सकती है और यह 3 से कट सकती है तो सबसे पहले से 3 से कट लेते हैं 3 बंजे 15-15-15 यहां से आप इसे कट आए 3-18-3-2-29-27-27-3-8-24 अब यह 2 से कट जाएगी इसे 2 से और काट लिजे 25-100 और 2.8 और 2.8 और 2.8 तो 25-100 और के आगया 32-29 आपकी इन दोनों के बीच अनुपात आगया मूलधन और मिस्रधन के बीच अभी आगे आप देखेंगे कि ना इसमें कुछ कुमन है ना इसमें कुछ कुमन है यह दोनों संख्याइं आपस में नहीं कट रही हैं अब हम यह यहां मूलधन और एक साल के मिस्रधन के बीच आपका रिलेशन आ जाएगा तो देखिए यह तो क्या हो जाएगा आपका पचास और इसका वर्गमूल निकालना आपको अब पता है आपको यह परफेक्ट होगा क्यों क्योंकि आपका कुशन उसी इसमसे बनाए गया है कि यह किसी का परफेक्ट जो है वर्गमूल है तो देखिए वर्गमूल निकालने का क्या तरीक है अगर याद नहीं है आपको तो दो दो के पेर बनते हैं अब यहाँ पर क्या आ रहा है लास्ट का अंक देखते हैं इक आई का अंक क्या आता है यहाँ पर 9 है अगर 9 है तो यह वर्गम संख्या 32 इसे देखते हैं कि किस कि स्क्वाइर के बीच में आता है तो आप पांच का स्क्वाइर 25 होता है और 6 का स्क्वाइर 36 होता है तो 5 और 6 के बीच में आ रहा है यानि कि यहां से हमें एक संख्या लेनी है और हमेशा कुन सी संख्या लेनी है चोटी संख्या लेनी है तो हमेशा मैं यहां से चोटी संख्या लूँगा पांच अब यह चीज़ डिपेंड करेगी कि यहां तीन आएगा कि साथ आएगा तो देखिए 5 x 6 की multiply कीजिए 5 x 30 अगर यह संख्या 30 से बड़ी है तो बड़ी संख्या अगर छोटी है तो छोटी संख्या तो यहाँ पर 32 है तो बड़ी है तो क्या जाएगा 7 आपने देखा 50 से 57 हो जाता है मेरा धन यह आगे आपका मूल धन और मिसर धन में अनुपात तो यहाँ से 50 से 57 हो रहा है कितने वर्स में एक वर्स में हो रहा है एक वर्स में कितना 7 की व्रध्धी हो रही है अगर एक वर्स में 7 की व्रध्धी हो रही है यह 7 की व्रध्धी कितने पर है 50 पर है परसेंटेज हमें सा 100 होती है तो यहाँ 100 बनाने के लिए 2 परसे गुणा और यहाँ भी 2 से तो क्या जाएगा 14 परतिसत यानि कि आपको पता चल गया कि यह जो आपका मूलदन था 1500 रुपे यह 1909.40 पैसे कब हो जाएगा दो वर्स में किस रेट से 14 परतिसत की वारसिक दर से तो इस तरह के वर्शनस में आ कांसर निकाल सकते हैं चलिए next question देखते हैं तो देखिए दोस्तों यह आपका next question आपकी screen पे कोई धनरासी चकरवर्थी ब्याज से पहले वर्स के अंत में रुपे 650 तथा दूसरे वर्स के अंत में रुपे 650 हो जाती है तो वह धनरासी तथा ब्याज की वारसिक धर आपको ग्यात करनी है कि कितनी होगी चलिए देखते हैं इस टाइप के question को आपको कैसे करना है बैल लिख लेते हैं क्या क्या दिया है आपको दिये कि 650 हो जाती है एक वर्स के अंत में यानि कि यहां कोई धनरासी थी एक वर्स बाद क्या हुआ यह 650 हो गई और अगले वर्स एक वर परदी व्याज में रेशो शेम चलता है यानि कि जो रेशो इन दोनों के बीच होगा पहले वर्स में वही रेशो क्या होगा दूसरे और पहले और दूसरे वर्स के बीच होगा क्यों क्यों क्योंकि मैंने आपको बताया था जैसे 10% वार्षिक धर है आपकी तो 10% को क्या ल जाती है और अगले वर्स भी मेरी ये धन्रासी क्या होगी 10 से 11 होगी तो जो अनुपाद पहले वर्स होता है वही अनुपाद दूसरे और तीसरे के बीच होगा तीसरे और चोथे के बीच होगा तो इस तरीके से सेम अनुपाद आपका चलता रहता है तो यही चीजा मैं यहा कितना है ? 866 और यह किसी से कट राइए ? कट लीजें से 1655 और 25 पेंगे को आपको पता चुगी कितनी है ?कश्वेश सो पछास के बीच । यही अनुपात क्या होगा ? नो के बीच यहीं अनुपात होगा यानि के यह पचिस होगी और यह 26 होगी यानि अब 26 की value आपको पता चलग लगे कितनी है 650 है आपको इस 25 की value निकालनी है तो क्या करेंगे 650 बटा 26 गुना 25 काट लिजे 13 दोने 26 तेरा बंजे 62 से 25 और 25 पच्चिस 625 यानि आप कह सकते हैं यह जो खंडासी थी आपकी 625 उर्पेश थी आपकी धंडासी जो 1 Vस Kingdom क्या हो जाती है 650 हो जाती है और 2 Vस Bats 66 हो जाती है यहां पर आपको ब्याजwerhst की वार्ष की वार्ष की दरभ कितनी है यह आप यहांसे भी निकाल सकते हैं यहा निकालने के बाद आप यहांसे भी इसको निकाल सकते हैं क्यों क्योंकि आपको पता है कि एक वर्स में जब भी ब्याज मेरा मिलेगा तो वो क्या होगा? वो ही मेरा महाँ से आप दर बड़ी आसानी से निकाल सकते हैं जब भी एक वर्स की बात होगी यहाँ पर एक ही वर्स की मिल रहा है कितने पर 650 परसंटेज निकालने के लिए 100 से गुणा एक जीरो से एक जीरो तेरा 65 तेरा दोनी 26 पांच से काट लिजे पांदोनी 10 यानि कि दो दोनी 4 परतिसत की क्या है आपकी वारसिक दर है यह चीज आप यहां से निकालेंगे तो यहां से भी उतनी आएगी यहां पर आपको 25 भी आज मिल रहा है कितने पर 625 पर और गुणा 100 25 से 625 का ड़ाइंगे 25 25 चोका 100 तो कितनी आ गई 4 प्रतिसत तो आप ब्याज कहीं से भी निकाल सकते हैं जो ब्याज की धर होती है लेकिन किस वज़े से निकाल सकते हैं जब भी आ वार्षिक ब्याज की दर से तीन वर्ष का चकरवर्थी ब्याज कितना होगा यह आपको ग्याद करना है तो देखिए अगर तीन वर्ष की बात आती है तो तीन वर्ष में क्या आप कौन से मेथड का अस्तमाल कर सकते हैं आप मेथड लगा सकते हैं या graph method का इस्तमाल कर सकते हैं जिससे question बड़ी easily solve होगा और आप यहां पे अगर rate of percent आपको दिया हुआ है तो बड़ा ही easy हो जाता है question आपके लिए solve करना तो देखिए थोड़ी सी पहले इसके बारे में basic सी जानकारी देख लेते हैं उसके बाद हम इस question को direct भी solve करना चोटे तरीके से आप इस question को कैसे solve कर पाएंगे देखिए आपको दिया है कितनी है धनासी आपी 5000 अब इस पर आप से कह रहा है कि 20% वार्षिक ब्याज की दर से 3 वर्स का तो 20% को मैं क्या लिख सकता हूं गई 20% को मैं लिख सकता हूं एक बटा 5 एक बटा 5 का मतलब है 5 बात करते हैं तो पहले साल की जब बात करेंगे तो इसका एक बटा 5 कर दीजे आप तो एक बटा 5 करोगी कितना आजाएगा 1000 दूसरे साल की बात करेंगे तो उपर जितनी भी संख्या याती चली जाएगी आप सबका एक बटा 5 उसमें सब में multiple factor एक बटा 5 से multiply करके यहां प बात करते हैं तीसरे वर्स की, तीसरे वर्स अब 4 संख्या होगी तो 4 लिख लीजे, 1000 तो आएगा ही आएगा, अब इस 1000 पर दोसों तो आना है, इस 1000 पर दोसों आएगा और इस 200 का एक बटा 5 करोगे तो 40, पान्चों बीस और 4, 40 यानि यह क्या आगया, यह आपके ब्याज आ गया, तो यहां से अब आप इसको add कर लिजे, कितना आ गया, तो तीन हजार हो जाएगा, यह हो जाएगा, तीन दो निए, छेस सो यह हो जाएगा, और चालीस यह हो जाएगा, तो कितना हो गया? 3640 रुपे ब्याज मिल गया है आप से यही पूछाता कोशन में कि 3 वर्स में 5000 रुपे पर कितना ब्याज मिलेगा? 20% वार्सिक दर से तो कितना ब्याज आया? 3640 रुपे आपका ब्याज आया चलिए इसको एक दूसरे तरीके से देख लेते हैं कि आप इसी तरीके को शोर्ट कैसे कर सकते हैं कि यह जो वैल्यू है आपकी मैंने स्टार्टिंग में बताया था यह क्या होती है? A वैल्यू होती है यह भी A, यह भी A और यह B और यह आपका C होता है ठीक है? तो इस A, B, C वाले मेथड से देख लेते हैं जो इनका रेशो होता है कि कितना कितने amount आपका A रहेगा कितना B रहेगा, कितना C रहेगा इस तरीके से आप direct अगर value लिखते हैं तो भी आप question को easily कर सकते हैं देखे, देखे दोस्तो, हमने देखा था कि अगर यह कोई धन्रासी है हमारे पास कोई P है और R percent की एगर rate है R percent को मैं R बटा सो लिखूंगा यानि कि यहां कोई ने कोई एक factor रहेगा आपका जो value आएगी, मैं माल लेता हूँ X यहां पे आजाएगी value मेरे पास अब जब भी आप पहले साल की बात करते हो तो पहले साल जो ब्याज लगता है आपका सिर्फ प्रिंसिपल पे लगता है जब दूसरे साल की बात करते हो तो इस प्रिंसिपल पे तो लगेगा यानि के A तो लगेगा, इस साथ में इस A पर लगेगा, मैं इसको लिख देता हूँ B. अब जब भी आप तीसरे साल की बात करेंगे, तो तीसरे साल क्या होगा? इस B पर लगेगा A, इन दोनों A पर लगेगा B और B, और इस पर लगेगा C. ठीक है? यह तो हो गई बात तीन साल की. ठीक है? तीन साल में जब भी आएगा, तो आप क्या कहेंगे? देखें, तीन साल का अगर ब्यास देखते हैं, तो कितना आता है? 3A, यहां से आएगा 3B, और यहां से आगए आपका C. तो यह कब होगा? यह जब तीन वर्स की बात होगी है. ठीक है? जब भी तीन वर्स की बात होगी, तो तीन A, तीन B और C, यह आपकी वैली हो जाएगी. अब अगर दो साल की बात करते हैं, तो 2A प्लस B, यह कब रहेग यह रहेगा 2 वर्स के लिए. अब आगे अगर आप 4 साल की बात करते हैं, तो यहां से आप देख रहे हैं कि 2 एक का है, और यहां पर 3-3 एक का है. ठीक है? जब अगले साल की बात करते हैं, जब आप अगर एक्जाम में आपको 4 वर्स के बारे में पूछ लेता है, तो 4 वर् चोथे वर्स की आप निकालेंगे, तो चोथे वर्स में क्या करना है आपको? कुछ नहीं करना है, जैसे 2 वर्स का 2-1 याद रहता है सबको, तो 3 वर्स का निकालने के लिए आपको पता यहां एक तो रहे गई, आगे क्या करना है? एक में 2 जोड दिया 3 और तीसरे वर्स की बात करेंगे तो यहां पर 3 आ जाएगा, ऐसे 4 वर्स की बात करेंगे तो एक तो रहे गई रहेगा, अब आगे क्या करना है? एक और 3 को जोड के क्या जाएगा यहां पर? 4, अब 3 और 3 को जोड के क्या जाएगा? 6, और 4 वर्स की बात करेंगे तो यहां पर 4 रहेगा, ठीक ह चार वेल्यू A की आएंगी, छे वेल्यू B की और चार वेल्यू C की और एक वेल्यू अब D की हो जाएगी, यहांपर यह चार वर्सों के लिए हो जाएगी, इसी तरीके से आप बहुत सारे वर्सों की निकाल सकते हैं, अगर किसी की भी आपको एक्जाम में पूशली जाती है, अगर 5 वर्सों भी पूशली जाती है, तो 5 वर्स को कैसे निकालेंगा, 4 और 1, एक तो रहे गई, 4 और 1, 5, 6, 4, 10, 6, 4, 10, और 5 वर्स की बात करें तो क्या जाएगा, 5 आ जाएगा यहांपर, तो 5, 10, 10, 5, 1, क्या जाएगा, यह आपका 5 वर्स के लिए आपकी वैल्यू जाएगी, A, B, C, D, और E की, तो इस तरीके से आप कोशन को निकाल सकते हैं, अब देखिए, A, B, C के बारे में सीख लेता हैं, कि A, B, C होता क्या है, A, B, और C के बारे में, देखिए, A का मतलब क्या हुआ, आपने देखा कि प्रिंसिपल पर आपने A की बार लगाएं, यानि कि आपने यहाँ पर एक ही बार multiple का factor यूज किया है, तो यानि कह सकते हैं, A की value अगर आती है, तो एक बटा X होगी, B की value आएगी, तो एक बटा X स्क्वार हो जाएगी, क्योंकि B में क्या करते हो आप, एक बटा X तो आपने लगाएं, यहाँ पर एक बटा X वर लगाते हो, तो यह value आपकी एक बटा X स्क्वार हो जाती है, एसी C की बट करोगे, तो यह एक बटा X Q हो जाएगी, यह है आपकी ABC की values, अब इस तरीके से आप questions को कैसे solve पर सकते हैं, चलिए वो भी देखते हैं, तो देखें, दोस्तों में last वले question को आपको इस method से करके दिखा दिता हूँ कि कैसे करना होता है, आपको exam में 5000 की धनाशी दी है, आपको पता है, तीन वर्स का पूछ रहा है, तो 3A, 3B, और 3C होगा, sorry, 3C ने सिर्फ C होगा, ठीक है, यह होगा आपका, अब आपको यहाँ A की value लेनी है, तो A की value के लिए क्या करते थे, एक बार multiple factor का use करते थे, आपको percentage कितना दिया था, 20% याने कि एक बटा 5, तो इसका एक बटा 5 करेंगे, तो कितना आएगा, एक आजा, यह A के लिए निकला है, अगर B करते हैं, तो फिर 1000 का 5 कर देंगे, तो कितना आजाएगा, 200, और C देखेंगे, तो इसका इक बटा 5 करेंगे, तो कितना आजाएगा, 40, अब यह 3 value आपके पास आ गई है, तो आप इनको direct लिए, 3 into A, 3000, plus 3 into B, 600, plus C, 40, तो आप यहां से direct भी निकाल सकते हैं, 3640, यह आप का अंसर हो जाएगा, तो इस तरीके का हम use करेंगे, आपके आ कि 2 वर्स का और 3 वर्स का अगर difference आपको दिया हुआ है questions में, तो आप उस question को इस method से बड़ी easily solve कर सकते हैं, अपने time को बचा सकते हैं, वहीं पर देखेंगे, इसको और अच्छे से समझेंगे, इस method को कि वहाँ पर हम इस method का स्तमाल कैसे करेंगे, चलिए अभी next question देखते ह में अगर 4 वर्स का पूछ लेता है, तो 4 वर्स का आप कैसे निकालेंगे देखते हैं, देखें, आपको दिया हुआ कितना, 12,000, और rate है आपकी 20%, इसका मतलब हो गया, एक बटा 5, यानि के multiple factor क्या हो गया, एक बटा 5 हो गया, अब हम इसे अपने उसी method पे लेके चलते हैं, जो भी हमने आपको ABC वाला method बताया था, देखें, आपको पता है, चार वर्स की बात हो रही है, चार वर्स की बात हो रही है, तो अगर आपको याद है जो ratio था, वो ABC और D का, अगर वो याद है तो बड़े अच्छे से इस question को आप easily कुछी seconds में कर लेते, देखें, आपको क्या होता है, 4641 ये आपकर ratio होता है, किनका? चार वर्स का, यहन्य के 4A होते हैं, 6B होते हैं, 4C होते हैं, और एक D होता है, अब ABC की value आपको निकालने है कि ABC की value क्या होगी, तो सबसे पहले अगर A की value की बात करें, तो A की value इसका एक बटा 5 कितना करोगे? 5, 2, 10, 5, 20, 2400 रुपे हो गया, अब इसका भी एक बटा 5 करोगे तो कितना आ जाएगा? 5, 2, 4, 5, 8, 4, 400 C हो गया, C इसका भी एक बटा 5 करोगे तो कितना हो जाएगा? 5, 5, 45, 5, 30, और D की बात करते हैं, तो इसका एक बटा 5 करते हैं, 5, 5, 5, 45, और बच गया 1, 5, 10, 19.2, गुना 4 करेंगे, कितना हो जाएगा? 24, 96, 96, 96, गुना 48, तो 6, 48, 48, 4, 6, 24, 4, 28, 28, 28, 24, 24, 29, 36, और 2, 38, और यह आपका 19.2, आप इन सब को एड कर लिजे, कितना हो जाएगा? 2, 9, 4, 13, 3, हासल 1, 8, 8, 16, और 2, 18, 1, 8, 3, 11, 11, और 7, 18, 8, हासल 1, 9, 1, 10, और 2, 12, 12, 12, 133 रुपे, दो पैसे आपका क्या आगया? यह आगया आपका टोटल ब्याज, कि इस धन्दाशी पर मुझे 4 वर्स में कितना ब्याज मिल जाएगा? 12,813 रुपे और 2 पैसे इस पर ब्याज मिल जाएगा? तो इस तरीके से अगर आप questions को solve करते हैं, तो बड़ी ही easily solve कर पाएगा? या फिर आप अपने उस graph method का use करें, कि जो आपने अभी दिखाया दामने की पहले धन्दाशी लिख ली, उसके बाद आपने उस पर प्रोसेस करना start किया, आप 1st step लिखा, 2nd step में जितने भी आपके चकरवर्दी ब्या जाएगा, वो लिखा, फिर 3rd step में आपने लिखा और यह आपको question देखके ही पता चलेगा कि यह किस type का question है और आपको इस question को किस तरीके से solve करना चाहिए, तो यह सबसे ज़्यादा ज़रूरी है और यह तभी आएगा जब आप practice करते रहेंगे questions की, तो शैलिए अपने next question को देखते हैं किस type का है, तो देखें दोस्तों यह 27 गुनी की कुछ भी आता है अगर exam में, तो इस type के questions को आपको कैसे करना है, पहले इसके बारे में थोड़े सा basic देख लेते हैं कि इसका basic कैसे होता और फिर इसको सीधा short तरीके पर लेके चलेंगे कि क्या short तरीका होना चाहिए, देखिए, आप से कहा जा रहा है कि कोई धन धन्रासी से मान सकते हैं, तो देखिए, मैं क्या कहता हूँ, कि धन्रासी कोई एक थी और 15 वर्स बाद 2 गुनी हो गई, यानि कि 2 धन्रासी हो गई, ठीक है, क्या हो गई, 2 धन्रासी हो गई, तो अगर मैं इसे formula में लिखना चाहता हूँ, तो कैसे लिखूंगा, आपको पत मिसरधन दिया है, और साथ में आपको time period दिया है, ठीक है, तो अब यहाँ पर आपको rate नहीं दिया है, नहीं आपको यहाँ rate निकालनी है, कि rate क्या रही होगी, सिर्फ आपको questions को यह निकालना है, कि वो कितने वर्स बाद 8 गुनी हो जाएगी, तो देखिए, यहाँ पर ले equation मिल गई, कि यह आपकी 2 गुनी ही 15 साल में, अब आपको निकालना क्या questions में, कि यह value 8 गुना कितने हो जाएगी, यानि कि यह अब धन 1 से 8 गुना कितने वर्स में हो जाएगा, यानि कि अब आपको दे दिया गया, यहाँ पर amount दे दिया, कि amount 1 से बढ़कर कितना हो गया, 8 ह गया, तो दूसरी equation क्या बनेगी, अभी 8 हो गया amount, और मुलधन एक ही है, 1 प्लस आर अपोन 100, और इसकी power T, T क्यों, क्योंकि आपको T निकालना है, कि कितने वर्सों में यह 8 गुना हो जाएगी, अब देखिए, मैं इस 8 को क्या निसकता हूँ, 2 की power 3 लिख सकता हूँ, और प्लस 1 प्लस आर अपोन 100 की power T, अब आपको पता इस 2 की value क्या है, इस 2 की value है, 1 प्लस आर अपोन 100 की power 15, मैं इस value को यहाँ पर लिख देता हूँ, तो देखिए, 1 प्लस आर अपोन 100 की power 15, और इसकी power है 3, बराबर क्या हो जाएगा, 1 प्लस आर अपोन 100 की power 3, अब यह 15 की power 3 ह तो यह multiply में आ जाएगी 15 यह 45 हो जाएगी 1 प्लस R अपॉन 100 की पावर 45 इसकोल टू 1 प्लस R अपॉन 100 की पावर T तो देखेंगे आप दोनों जो base है दोनों पावर के वो क्या है? सेम है तो इसका मतलब क्या है? दोनों की पावर compare हो जाएगी यानि के T बराबर क्या हो जाएगा? 45 वर्स यानि के 45 वर्सों में वो धन्रासी क्या हो जाएगी? पहले से 8 गुना हो जाएगी तो इतना process ना करते वे आप direct इस questions कैसे करना है? वो देखेंगे आपको दिया होगा है कि कोई धन्रासी 1 से 2 हो जाती है कितने वर्स बात? 15 वर्स बात तो आपको पता है पहले 15 वर्स में अनुपात क्या चल रहा है? 1 अनुपात 2 चल रहा है दोनों राइसियों के बीच 1 अनुपात 2 है तो अब ये अनुपात ऐसा ही रहेगा हर 15 सालों के बात यानि के अगर मैं अगले पंद्रा वर्स की बात करता हूँ तो तब भी क्या रहेगा? एक अनुपात दो ही रहेगा यानि के इसके और इसके बीच अनुपात कितना रहेगा? एक यानि आप कह सकता है एक unit की value दो है तो दो unit की value कितनी हो जाएगी? चार हो जाएगी ऐसे ही ये अनुपात अगले 15 वर्स में भी सेम रहेगा अब अगले 15 वर्स में क्या होगा? ये अनुपात इसके और जो आने वाली अगली धन्रासी होगी उसके बीच यही अनुपात हो जाएगा यानि के एक अनुपात दो अब एक अनुपा एक की वैल्यू कितनी है? चार है तो दो की वैल्यू कितनी हो जाएगी? आठ हो जाएगी तो आप देखेंगे यहां से भी कि 15, 15 और 15 टोटल कितने हो गए? 45 वर्स में क्या हो रहा है? ये धन्रासी एक से कितनी हो जा रही है? आठ हो जा रही है तो इस तरीके से भी आप इस कोशन को अराम से निकाल सकते हैं चलिए आगे बढ़ते हुए नेक्स्ट को देखते हैं तो देखेंगे दोस्तों यह रहा नेक्स्ट टाइप का कोशन आपका चकरपरदी ब्याच की किस वार्सी दर से कोई धनरासी चार वर्स में स्वयम का दूगना हो जाती है तो उसी दर से कितने वर्स में धनरासी स्वयम का सूला गुना हो जाएगी तो देखेंगे यह सेम जैसे लास्ट कोशन हमने किया है उसके जैसा कोशन है आपका बिल्कुल आपसे कह रहा है कि कोई धन्रासी है आपके पास एक वो क्या होती है चार वर्स में दो गुना हो जाती है यदि चार वर्स में दो गुना हो जा रही है तो अब आपसे पुछाएगी 16 गुना कितने वर्स में होगी तो आप डारेक्ट करो इस questions को कि एक से अब मुझे 16 करना अब 16 को मैं इस 2 की पावर के रूप में कैसे लिख सकता हूँ वो आपको बस चेक करना है कि आप 16 को पता है आप कैसे लिख सकते हैं 2 की पावर 4 लिख सकते हैं अब ये 4 का multiply किसमें करना है आपको वर्स में कर देना और कुछ नहीं करना ऐसे questions में चाप चुक 16 16 वर्स आपका answer आजाएगा कि वो अगले 16 वर्स में क्या होगा वो धन्रासी एक से कितनी हो जाएगी 16 गुनी हो जाएगी तो इस टाइप के questions को आप बड़ी easily mentally भी solve कर सकते हैं आपको copy pen की भी जरुवत नहीं पड़ेगी बस आपको इसको इसकी power के रूप में तोड़ना है कि इसकी कितनी power वो बनेगी चलिए next question देखते हैं तो देखिए दोस्तों यह रापका next question आपके screen पे आपसे कहा रहा है कोई धन्रासी चकरवर्दी व्याज की वार्सिक दर से 3 वर्स में स्वयम का 8 गुना हो जाती है तो ब्याज की वार्सिक दर आपको ग्याद करना है अब इसमें आपसे क्या क्या दिया इस टाइप के question में आपको दे दिया कि इतना गुना हो जाती है तो आपको निकालना है कि ब्याज की वारसिक दर कितनी है ये question मैंने आपको पहले भी समझाए कि अगर इस type के question आते हैं तो आपको कैसे करना है या बात कितने verse की हुई है तीन verse की आपको पता एक से तीन verse बात क्या कर रहा है आठ गुना कर दे रहा है एक से तीन verse बात क्या कर दे रहा है आठ गुना कर दे रहा है यानि कि यह आपका मूल दहन है और यह आपका मिसरधन है तो आपको तीन verse की बात की है तो सबसे पहले हमें जो आपका मिसरधन है और जो आपका principle है इनके बीच क्या देखना है इनके बीच ratio देखना है क्या होगा फिर तीन वर्स की बात ही है तो उसका क्या निकाल देंगे हम घनमूल निकाल लेंगे अब देखिए इनके बीच क्या है एक अनुपात आठ है अब ये किसी से कट्तों ने रही है तो कोई बात ने इसका direct किया कि जिए आप घनमूल निकाल इसका घनमूल निकालेंगे तो इसका एक आएगा और इसका आजाएगा दो यानि कि आप कह सकते हैं ये कब की बात हो रही है ये अब एक वर्स की बात आ गई है कि एक वर्स में क्या होगा ये एक से बढ़कर धनासी कितनी हो जाएगी दो हो जाएगी यानि कि इस पे कितना सब्सक्राइब तो आपकी वारशिक ब्याजदार, Te 231 million, 10 मिल रहा उसे हमा जाएगी आठ sungın कोई घ्रवार्णासी चे Sun कोई चकालएदी की वारशिक दा सब्सक्राइब करते सब्सक्राइब हो जाएगा in नियुक्ति इस तो ब्याज की वारशिक धर ग्याद कीज़े अब यहाँ पर देखिए लास्ट वाले जो कोश्चन है उसी पर बेस्ट कोश्चन है आपका यहां पर दो वर्स की बात की गई है और वहां पर तीन वर्स की बात थी और यह वन पॉइंट 6-9 गोना हो रही है तो इसका मतलब क्या है कि कोई धंदासी थी मैंने मान ली वो एक धंदासी थी वो 1.69 times हो गई है कितने में दो वर्स में तो आपको ऐसे questions को देखते ही समझ में आ जाना चाहिए आपको copy pen चलाने की तो जरुवत ही नहीं थी दो वर्स की बात की यानि कि यहां पर square की बात उसने की होगी और square की अगर बात की है तो यह किसका square होता है यह 13 का square होता है यानि के 1.3 का square हो जाएगा यानि के अब यह एक वर्स की अगर मैं बात करूं तो एक वर्स में धन एक से कितना हो रहा है एक point तीन हो जा रहा है अब यहां पर ब्याज की वार्षिक धर निकालनी आपको कितनी होगी, तो देखिए आपको कितना ब्याज मिल रहा है, आपको 0.3 ब्याज मिल रहा है, किस पे, एक पे, और परसेंटें निकालने के लिए 100 से गुना, तो आपकी value कितनी हागी, तो इस तरीके से आपको ऐसे questions को देखती समझ जाना चाहिए, कि भई, दो वर्ष की बात कर रहा है, तो कहींने कहीं square होगा, अगर तीन वर्ष की बात कर रहा है, तो कहींने कहीं पर उसका घनमूल लिया होगा, या उसके tube की बात की होगी उसने, तो इस तरह questions को आपको इस method से solve करना है, चलिए आगे बढ़ते हैं, next question देखते हैं, देखिए दोस्तों ये आपका next question practice के लिए, कोई धन्रासी वार्षिक चक्रवर्दी ब्याच की दर से तीन वर्षों का चक्रवर्दी ब्याच जोड़कर 3 से 2 बटा 8 गुना हो जाती है, तो ब्याच की वार्षिक दर ग्याद कीजिए, देखिए इसमें वो ही दिया है, तीन वर्ष है, और आपकी चक्रवर्दी ब्याच जोड़कर कितना गुना हो जाती है, तीन से 3 बटा 8 गुना हो जाती है, यह 27 बटा 8 गुना हो रही है तो इसका मतलब क्या है कि यह 3 वर्स की बात कर रहा है 3 वर्स की अगर बात कर रहा है तो मुझे cube root लेना है यहाँ पर तो मैं इन दोनों के बीच ratio देखूंगा 27 बटा 8 यानि के 8,95 27 तो मैं यहाँ पर 3 वर्स की बात की है तो cube root ले लेने हैं इसका यह आगया 2 और यह आगया 3 यानि के कितना ब्याज मिल दा है यह बात कब की हो गई या यह एक वर्स की बात हो गई यानि के एक वर्स में धन मेरा 2 से कितना हो जाता है तेन हो जाता है तो मुझे कितना भ्याज मिल रहा है किस पे मिल रहा है दो पर और percentage निकालने के लिए गुना सो यानि के 50 परतिसत यानि यहां पर जो हमारी वार्सिक भ्याज दर रही होगी वो कितनी रही होगी 50 परतिसत से वो धन्नासी तीन वर्स में कितने गुणा हो जाती है? तीन साही तीन बटाट गुणा हो जाती है चलिए आगे बढ़ते हैं देखते हैं नेस्ट कोशन तो देखे दोस्तों यह रापका नेस्ट कोशन आपकी स्क्रिपिन पर 10% वार्षिक चकरवर्दी ब्याज की दर से डेड़ वर्स का मिसरधन ग्यात करना है कितना होगा यदि ब्याज छमाही दे हो यानि कि अब ब्याज की जिए है छमाही दे हो रहा है यानि कि हर छटे महीने पर आपका क्या होगा ब्याज जुड़ जाएगा तो इस तरीके question में क्या होता है जैसे ब्याद छमाई दे हो गया यानि कि अब जो rate लगेगा या जो आपका ब्याद लगेगा जब 6 महीने पर लगेगा तो rate क्या हो जाएगी आधी रह जाएगी और time period क्या हो जाएगा एक ही साल में double हो जाएगा जैसे इस बात को ऐसे समझे कि एक साल की बात हुई है आपसे क्योंकि जो दर होती है वो हमेशा क्या होती है वो वारसिक होती है यानि कि दर हमेशा वर्स में दी जाएगी कि एक वर्स में कुल कितनी दर هमारी लगनी है तो अब जब आप कहते हैं कि छमाही दर लगती है छमाही का मतलब है कि वो दर 6-6 महीने पर लगके एक साल में उतनी ही हो जानी चाहिए जितनी उसने दी होगी जैसे यहां कोशन में दी है गी है कि 10% वारसिक है यानि कि एक वर्स में मेरी कुल ब्याज दर कितनी होनी चाहिए 10% होनी चाहिए अगर मैं उसे 6 माई पर लगाता हूँ तो 6 माई यानि 2 बार लगेगी तो 10 को 2 से डिवैड कर दीजिए यानि के 5% जब भी 6 माई की बात होगी तो आपका क्या हो जाएगा जो दर होगी आपकी वो कितनी रह जाएगी वो आधी रह जाएगी लेकिन अगर वहीं पर time period की बात करते हैं यानि के समय की बात करते हैं तो अगर समय की बात करेंगे तो आप देखेंगे कि 6-6, 6 महीने और 6 महीने कितनी बार दो बार ब्याज लगा यानि के आपने दो cycle यहां पर use की चकरवर्दी ब्याज की दो बार आपने चकरवर्दी ब्याज किया तो समय क्या हो जाता है समय दो गुना हो जाता है ब्याजदर आधी और समय हो जाता है उसका double ऐसे ही अगर तिमाही लगता है, तीन माही का मतलब है, तीन महा में अगर ब्यास दर आपकी लगती है, तो तीन महा में अगर साल में देखें तो तीन महा कितनी बार बनेंगे, एक साल में चार बार तीन महा बनेंगे, तो समय कितना हुजाएगा आपका, समय हुजाएगा चार गुना और अगर दर की बात करेंगे तो दर क्या हो जाएगी एक बटा चार गुना तो इस तरीके से आपको छमाई और तिमाई वाले कोशन में इन चीज का बड़ा ध्यान रखना है कि कहां पर आपको दर कितनी लेनी है और समय कितना लेना है चली कोशन देखते हैं अपना आपको दिया हुआ है कि 4000 की आपकी धन्रासी है और दर है आपकी 10 परतिसद 10 परतिसद का मतलब क्या हो वाई एक बटा 10 आप से कहा गया कि डेड़ वर्स का चकरवर्दी ब्याज गात करो यदि ब्याज दर जो आपके ब्याज है वो छमाई दे है यानि के छमाई का मतलब है कि ये 10 परतिसद ना रहके कितनी रह जाएगी इसका आदा यानि के 5 परतिसद रह जाएगी 5 परतिसद का मतलब क्या है एक बटा 20 यानि के अब 5 परतिसद के साब से चलेगा अब आपको यहाँ देखना है कि कितनी बार ब्याज count होगा तो देखे छमाई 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 तीन बार होगा डेड़ साल में यानि कि एक तरीके से आप देखें कि तीन वर्स की बात चली गई है क्योंकि वहाँ पर हम तीन वर्स में तीन cycle चलाते थे यहाँ पर ऐसे चकरवर्दी ब्याज की छमाई में भी डेड़ वर्स में कितनी तीन cycle चलेंगे तो तीन cycle के लिए आप क्या करें सीधा सीधा वो इस्तमाल करें जो आपको बता गया है आपको पता है 3A, 3B और C होता है अब A निकालने के लिए मुझे क्या करना है इसका एक बटा 20 करना है तो जैसे एक बटा 20 करेंगे क्या आजाएगा 200 ऐसे B निकालेंगे इसका एक बटा 20 करेंगे तो 10 आजाएगा अगर C निकालेंगे इसका एक बटा 20 करेंगे तो कितना आजाएगा 0.5 आपका यहाँ पर आ जाएगा जैसे 0.5 आप यहाँ पर सीधा लिखें 3A थीन दुनी 600 यह हो गया 3,5 तीस यह हो गया और C 0.5 रह जाएगा तो कितना हो गया यह? 630.5 रुपे यह क्या हो जाएगा? यह आपका चकरवर्दी ब्याज हो जाएगा जो कि आपको टेड़ वर्ष में मिलना है यदि ब्याज की दर जो है आपकी 10% है और ब्याज चमाई दे है तो इस तरीके से आप इस कोशन को थोड़ा शोट करके आप इन चीजों को कोशन को थोड़ा शोट कर सकते हैं और एक्जाम में अपने टाइम को बचा सकते हैं और उस टाइम को आप दूसरे कोशन पर यूज कर सकते हैं चली आगे बढ़ते हैं देखते हैं अपने नेक्स्ट कोशन तो देखे दोस्तों यह आपको नेक्स्ट कोशन आपकी स्क्रीन पर आप से कह रहा है, रुपे 12,000 पर 20 परतिस्त वार्षिक ब्याज दर से एक वर्स का चकरवर्दी ब्याज क्या होगा? यदि ब्याज तिमाही दे हो. अब की बार question में आपको क्या दिया आगे क्या जो आपकी ब्याज है वो तिमाही दे है यानि कि हर तीन महीने बाद आपका ब्याज मूलधन में जोड़ता चला जाएगा तो जब 3 महीने बाद आपका ब्याज मूलधन में जोडता है तो आप कहते हैं कि एक साल में कितनी cycle चलेंगे 3 मंथ, 3 मंथ, 3 मंथ और 3 मंथ, कितनी total cycle होगी आपके पास 4 cycle होगी total यानि कि आप कह सकते हैं ये एक तरीके से वो case बने गया आपका कि चार वर्स में मुझे कितना ब्याज मिलेगा अगर वारसिक ब्याज दे होता है लेकिन यहाँ पर तीन महने की बात हो रही है और आपको दर दे रखी है कितनी दर आपको दे रखी है 20% की अगर 20% दर है और अ आप इसका multiple factor देखें क्या जाएगा या इसको fraction देखें कितना है एक बटा 20 पांच को आपने क्या लिख दिया एक बटा 20 जैसे आपका एक बटा 20 आता है तुरंत आप अपना वही process यूज करें जो हम आपको बता रहे हैं कि 3A, B, ABC वाला concept अगर आप यूज करते हैं तो easily question क solve कर पाएंगे अब यहां पर 4 cycle चलेंगे तो आपको पता है 4 verse के लिए या 4 चक्र के लिए क्या हो जाएगा आपका आपको पता है 4, 6, 4, 1 यह होता है आपका 4 A होता है 6 B, C और यह D होता है अब कुछ नहीं करना है सीधा सीधा आपको amount लेखना है और उसको ABC की value निकाल लेखे और आपका answer बड़ी easily आजाएगा चलिए देखी amount क्या था आपके बास principle 12,000 था अब A निकालने के लिए कुछ नहीं एक बटा 20 करना है तो जैसी आप एक बटा 20 करते हैं तो कितना आजाएगा 600 ऐसी जब B निकालेंगे इसका एक बटा 20 करेंगे तो कितना आजाएग 30, C निकालेंगे तो एक बटा 20 करेंगे तो कितना आजाएगा? 3 बटे 2 यानिके 1.5 जब D निकालेंगे तो आप इसका एक बटा 20 करेंगे कितना आजाएगा? 1.5 का बटा 20 कितना आजाएगा? अगर आप इसे 7.5, 0.075 ठीक है, 0.075 आपकी वैल्यू आगई यहाँ से अब कुछ नहीं करना है इनका मल्टिप्लाई कर लीजे चार में इसका मल्टिप्लाई करेंगे तो कितना आजाएगा? 2400, B का मल्टिप्लाई करेंगे 618, C का मल्टिप्लाई करेंगे 4, 4 से गर करेंगे तो 6 आजाएगा और यह 0.075 as it is, तो आपने देखा क्या आजाएगा? 5, 7, 0 और 6, 8, 5, 2, 256 रुपे और 0.075 आपके पैसे ही यह आपका आजाएगा? क्या? यह आपका सिर्फ हो गया चकरवर्दी ब्याज. यह आपको इस तरीके से अगर आप निकालते हैं तो easily question को आप solve कर पाएंगे और अपने exam में अपने time को भी बचा पाएंगे. चलिए next question देखते हैं आपका. दोस्तों यह आपका next question आपके screen पे. आपसे कहा रहा है किसी धन्रासी का 12% वार्षिक की दर से हर 6 महिने बाद जोड़े जाने वाले चकरवर्दी ब्याज तता साधरन ब्याज का एक वर्स का अंतर दिया है आपको 36 रुपे तो वह धन्रासी आपको ग्याद करने है धन्रासी कितनी होगी अब देखिए यहां पर आपको same उसी type का question है अभी हम चल रहे हैं उन questions को लेके जिन में हमें दर दी होती है जहां पर हमें क्या निकालना होता है या निकालना होता है कि मूलधन कितना हो जाएगा यदि आपको दर दी गई है और साथ म दी है आपको 12% अगर 12% दी है तो पहले हम graph method से देख लेते हैं 12 को क्या लिखेंगे आप 4 दी है 12,3,25 आपने लिख दिया कि मेरी 12% को मैं क्या लिख सकता हूं वह 3,25 लिख सकता हूं अगर दो वर्स की बात कर रहे हैं तो मैं मूलधन को क्या मान सकते हूं मूलधन मैं मान लिख मेरी 12% हो जाएगा अब आपको पता है पहले साल की अगर बात करते हैं तो इसका कितना तीन बटा 45 करेंगे तो 25 से तो 25 बार कटेंगा और 25 तीय 75 हो जाएगा अब दूसरे साल की बात करते हैं तो 75 तो रहे गए रहेगा साथ में इसका तीन बटा 25 जुड़ेगा तो 25 तिया, 75 और 3 तिया, 9 यूनिट आ गया, ये 9 यूनिट क्या कहलाएगा, यही हमारा कहलाएगा, दो वर्स के साधारन ब्याज और चकरवर्दी ब्याज का अंतर, जब ये 9 हमारा अंतर है, तो ये 9 यूनिट हमें जो अंतर दिया गया है, वो actual सवाल में हमें कितना दिया गया है, 36 रुपे दिया गया है, इस 9 यूनिट की वैल्यू अगर 36 है, तो एक यूनिट की वैल्यू कितनी हो जाएगी, 4 रुपे, जब एक यूनिट की वैल्यू चार रुपे आ गई, तो अब आपको पता चल गया, कि कहीं भी कोई भी मैं यूनिट निकाल सकता हूँ, जो भी मुझे जगे के भी वैल्यू निकालनी है, वो बड़ी इस यूनिट से मैं निकाल सकता हूँ, तो 4 रुपे है, तो मुझे मूल्धन निकालना है, तो 625 गुणा 4 करूंगा, कितना आ जाएगा, प्यार वाल स्क्वाइर से करेंगे तो, पी, आर स्क्वाइर अपून, हंडड़ का स्क्वाइर, इसक्वाइर अंतर ही तो दिया है, 36 है आपका, आपको पता है, आर की वैल्यू कितनी दिया है, 12 दिया, तो 12 गुणा 12, और ये 100 गुणा 100 सीधा इधर लेके चलते हैं, गुणा, 100 गुणा, 12 गुणा, 36, 3 चुप, 12, 4 से काट लिया है, 25 और 25 गुणा 100, 25 तो देखिए, बड़ी इजिली कोशन सौल हो जाता है, तो किसी भी मेथड का आप इस्तेमाल कीजिए, आपको बस प्रैक्टिस की जरुवत है, थोड़ी सी जैसे जैसे आप जिस मेथड भी प्रैक्टिस करेंगे, आप उसी मेथड से बड़े आसान तरीके से अपने कोशन को सौल कर पाएंगे, चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं अपने next question, तो देखें दोस्तों यह रहा आपका next question आपकी screen पर, आपसे कहा रहा है किसी धनासी पर 5% वार्सिक ब्याज की दर से, 3 वर्स के साधान ब्याज ततार चकरवर्दी ब्याज का अंतर, 36.60 पैसे है, तो वह धनासी आपको ग्याद करने हैं, देखिए अभी जो question हम कर रहे हैं, वो हमने बताया आपको कि जिनमें rate आपको given है, और उनमें अगर आपको difference दिया है, तो उन question को आपको कैसे, कौन से process से करना चाहिए, ताकि आप question को जल्दी से जल्दी solve कर सकें, वो तरीका भी आप सीख रहे हैं, आगे देखेंगे, अगर इनसे अलग type का question आपके exam में आ जाता है, तो आप उसे कैसे करेंगे, सबसे ज़रूरी चीज है आपकी practice, practice आपको करते रहनी है, जितनी आप practice करेंगे, आप question को देखते ही समझ पाएंगे, कि हमें यहाँ पर कौन से तरीके का इस्तमाल करना है, कि जिससे हम इस question को जल्दी से जल्दी solve कर सकें, क्योंकि आप देख रहे हैं कि CI में बहुत सारे method हैं, जिनसे आप question को solve कर सकते हैं, तो वो आपको सबसे छोटा तरीका देखना है, कि जिससे आप question को बड़ी easy solve कर पाएंगे, चलिए इस question को देखते हैं क्या कह रहाएंगे, आपको दिया वह यहाँ पर धर दी है, आपको 5 परती साथ हैं, और समय दिया है आपको 3 वर्स, और अंतर भी दिया है, अब की बार अंतर जो है 3 वर्स का दिया है, तो मैं थोड़ा सा आपको पीछे की तरफ लेके चलता हूँ, और revision करवाता हूँ, एक process मैंने आपको बताया था, कि जब भी principle होता है P, तो आप पहले साल की अगर बात करते हो, तो A चलता है, R% से, जब दूसरे साल की बात करते हो, तो A तो रहे गए रहेगा, इस A पे B आएगा, जब तीसरे साल की बात करते हो, तो यहाँ पे A तो रहता ही है, साथ में B, इस A पे आएगा, इस A पे भी एक B आएगा, और साथ में इस B पे एक C आएगा, तो हमने देखाता है यहाँ पे, तो हमारा ये तो क्या है यहाँ पे? Simple Interest SI यानि कि साधरन ब्याज कितना है? 3A अगर मैं CI की बात करूँ तो CI टोटल हो जाएगा CI कितना हो जाएगा? 3A प्लस 3B और प्लस C अब आप अगर अंतर देखते हैं तो आपको अंतर क्या पता चलेगा? कि अंतर 3A से 3A कट जाएगा सिर्फ आपके पास बचेगा 3B प्लस C जब आपके पास 3B प्लस C बच रहा है तो आपको इसी की value question में given होगी कि यहाँ पे इतना given है तो बताओ कि वह धन्रासी कितनी थी? चलिए इस method से समझते हैं कि आप कैसे question को थोड़ा सा easy step में कर पाएंगे देखिए आपको पताएगी 5% आपकी rate है 5% का मतलब क्या हो? वह एक बटा 20 अब इस एक बटा 20 का मतलब है 20 रुपे पे 1 रुपे ब्याज मिलता है एक वर्स में अब मुझे मूलधन मानना है और बात यहाँ पे कितने तीन वर्स की की गई है तो आप कह सकते हैं जो मैं अपना मूलधन है वो मान लेता हूँ 20 का क्या हो गया है? क्यूब हो गया है 20 का क्यूब मतलब 8000 8000 मेरी unit है यह 8000 unit वह धनरासी है जिस पर मुझे अंतर निकालना है कि जिस पर 3660 अंतर मिलेगा अब देखिए पहले साल की जब आप बात करते हैं तो पहले साल क्या होगा? इस पर एक बटा 20 करेंगे तो कितना आजाएगा? 400 अब दूसरे वर्स की आप बात करते हैं तो कितना आएगा? 400 तो रहे गई रहेगा इस 400 पर एक बटा 20 करेंगे तो कितना आएगा? 20 अब तीसरे वर्स की बात करते हैं तो क्या आएगा? 400 तो रहे गई रहेगा इस 400 पर एक 20 आएगा इस 400 पर एक 20 आएगा और इस 20 पर एक आएगा ये क्या हो गया? ये मेरा 3 साल का CI हो गया तोटल अब इस में से मुझे SI निकालना है तो मैं SI निकाल देता हूँ 3 साल का बचेगा क्या मेरा पास? ये चीज बचेगी तो कितनी है ये? 3 इंटू 20 प्लस 1 यानि क्या आप कह सकते हो 61 यूनिट अब ये 61 यूनिट जो है आपकी आई है जो difference आया है इसे question में क्या दिया गया है? ये question में आपको दिया गया है 36.60 अब आप देख सकते हैं 61 से ये बड़ी easily 6 बार कट रहा है 6 गम 6 और 6.36 यानि कि आपने देखा एक यूनिट की value कितनी है आपके पास? 0.6 आपके पास एक यूनिट की value अब एक यूनिट की जैसे value आपको आगई तो आपको सब चीज पता चल गया कि कौन सी value किसकी कितनी हो जाएगी अब देखिए हमने मुल्धन क्या माना था? 8000 यूनिट तो इसमें आप 0.6 की multiply करेंगे तो point से 1.0 cancel हो जाएगी और 6800 रुपे क्या हो जाएगा? आपका मुल्धन हो जाएगा कि जिस पर आपको 3 वर्स में अगर चकरवर्दी और साधरन ब्याज का अंतर देखते हैं तो कितना मिलेगा? 36 रुपे 60 पैसे आपको अंतर मिल जाएगा एक तो यह तरीका हो गया जिसमें आप पूरा इस question को solve कर रहे हैं या इसे थोड़ा और छोटा किया जा सकता है? चलिए देखते हैं क्या इसे हम थोड़ा सा और calculation को थोड़ा सा छोटा कर सकते हैं कि नहीं? क्या आप mentally सोच के इस question को थोड़ा सा और छोटा कर पाएंगे चलिए देखते हैं process चलिए देखिए इस process को कैसे छोटा किया जा सकता है? देखिए आपको पता है कि जो तीन वर्स का अंतर होगा तीन वर्स का चकरवर्दी तथा सरधारन ब्याज का अंतर क्या था? अभी हमने निकाला था? 3B प्लस C निकाला था अब आपको इतनी सी जानकारी है कि B की जो value होती है वो कब आती है? वो A में एक बार fraction का use करने पे आती थी जब A पे हम एक बार ब्याजदर लगाते थे तब हमें B की value आती थी अब A पे क्या होता था? जब principle पे हम एक बार लगाते थे fraction की value तब आती थी मेरे पास तो इतनी सी बात आप याद रखिए कि B की value तब आ जाएगी जो मैं principle पे दो बार fraction value use करूँगा यानिके fraction का square use करूँगा तो मुझे value क्या पता चल जाएगी B की value कितनी है ऐसे ही अगर C की बात करूँ है तो आपको पता है B पे भी एक बार और करने पर प्रोसेस आता था fraction एक बटा X यानिके एक बटा X तब आपको value पता चलती थी इसकी और यह एक बटा X क्या है? यह एक बटा X कुछ नहीं है आपको पता है R को क्या लिख दिया था? R percent जो rate होती है मैंने इसको fraction root में एक बटा X लिख दिया है तो यह वो ही एक बटा X है तो यहां से आपको पता चलिया कि यह principle जो होगा upon X square करूँगा तो यहां से मुझे direct value मिल जाती है ऐसे यहां पर principle जो होगा मैं upon X cube करूँगा तो मुझे direct value वहां से C की मिल जाएगी अब देखिए process कैसे छोटा हो गया अब आपको पता है आपको क्या दिया है rate 5% दिया तो आपने mind में सोचा कि यह तो एक बटा 20 होता है ठीक है आपने तुरंट दिमाग में आ गया कि 5% की value एक बटा 20 है अब सीधा सीधा आपको करना क्या है आपको बस इस B की value चाहिए और इस C की value चाहिए इतनी तो चीज लिखनी है आपको copy पे 3B plus C लिखना है आपको copy पे आपको पता है जब भी principle आप मानते तीन वर्स के लिए cube मानना है मुझे तो cube मानना है तो उसे मैं अभी लिखने की जरुवत नहीं है कि आपकी क्या आगया है तो direct आप कीजे कि 3 into principle होता था तो principle 20 का cube आएगा upon B के लिए fraction का square करते थे तो 1 बटा 20 का square कितना हो जाएगा 20 का square हो जाएगा या आप इसे इस तरीके से लिखिए अगर यहां confused हो रहे है तो 1 बटा 20 का square plus C C में क्या होता था C कैसे निकलता था principle का cube होता था into क्या है 1 बटा X का cube है तो 1 बटा 20 का cube आजाएगा तो यहां से यह दोनों value आपकी B की और C की निकल गई अब यहां से आपको पता है 20 square से यह cancel हो जाएगा यहां पर बज़ जाएगा 60 और plus इससे यह पूरा cancel 1, 61 61 value 36.60 आ गई और यहां से 1 unit की value 0.6 आ गई जैसे ही आपकी value 0.6 आती है तो लंत आपको पता चल जाएगा कि principle मेरा 20 cube होता था यानि कि 8000 होता था और 0.6 है तो यानि कि 48 मेरा answer हो जाएगा तो बस आपको इतना सा process लिखना है अपनी copy पर बाकी आपको न graph method का use करना है नहीं आपको tree बनाना है क्योंकि उसमें कहीं पर mistake भी हो सकती है लेकिन इसमें अगर आपको process याद है process को 2-3 बार आप revise करते हैं तो आप बड़ी easily question को solve कर पाएगे कि भई हाँ यही हर बार यही चीज़ आनी है difference दिया होगा rate percent दियोगी आपको तुरंत आप सीधा-सीधा B और C की value लिखें और वहाँ से unit की value निकालें और सीधा अपने answer को लिख दीजें तो इससे क्या होगा आपका time view बचेगा ज़्यादा से ज़्यादा है आप attempt कर पाएगे exam में questions को चलिए आगे बढ़ते हैं देखते हैं अपने next question तो देखिए दोस्तों यह रापका next question आपकी screen बे आपसे कहरा किशी धनासी पर 16 साई 2 पुटे 3 परतिसद वार्सिक ब्याज की दर से 3 वर्स के साधारन ब्याज तथा चक्रवर्दी ब्याज का अंतर कितना है 57 रुपे हो तो वह धनासी ग्याद करो धनासी कितनी होगी देखिए same वही process का इस्तमाल करना है आपको 3 वर्स के लिए पूछा गया है 3 वर्स का अंतर दिया है तो same हम क्या करते हैं सीधा B और C की value पे चलते हैं ताकि direct हम अपने questions को निकाल सके और अपने time को save कर सके सबसे जरूरी आपको time saving सीखना है कि आप time saving कैसे करेंगे questions में तो देखिए यह राव का direct आपको पता है 3 B प्लस C होगा होगा के नहीं होगा अंतर चकरवर्दी ब्याज का अब देखिए जैसे 3 B प्लस C आपको हुआ तो आपको पता है सीधर rate याद आने चाहिए यह rate क्या दी है आपको 16 से 2 बोटे 3% दी है तो इसका मतलब क्या होता एक बटा 6 और यह fractions भी आपको याद होने चाहिए कि वह इतनी percent है तो सीधर fraction क्या होता है ताकि आपको सोचने की जरुती ना पड़े कि यहाँ पर निकाल ना है कि वह निकाल के आप अपने time को waste ना करें तो देखें आपको पता है 3 B की value क्या होगी जो principal हम मानेंगे तीन बर्स के लिए 6 का cube मानेंगे तो सीधर सीधर 6 का cube बटे B करते थे तो 2 होता तो 6 का square प्लस C करते थे तो 6 का cube बटे तीन बार करते थे तो 6 का cube आ जाएगा तो अब देखें यहाँ से क्या आ गया इससे यह cancel हो जाएगा 6-18 और यह 11 19 unit की value भई सवाल में दी हुई है 57 रुपे यह question में आपको दिया हुआ है कि 19 unit की नहीं है वो actual में कितनी है 57 रुपे है तो यहाँ से एक unit की value आ जाएगी 3 रुपे जैसे ही आपको एक unit की value पता चली कि 3 रुपे है तो तुरांत आपको वहाँ से पता चल जाएगा principle कितना होगा principle हमने क्या 6 का cube माना था 6 का cube होता है 216 इसमें आप 3 की गुणा करेंगे तो कितना आ जाएगा 2 तिया 6 616 तिया 48 648 रुपे और यह आगया आपका answer तो देखिए सिर्फ आपको इतना सा process करना था और कुछ नहीं और यह आपका answer आपके sheet पे तयार है तो देखिए आपको बस तरीके सीखने है कि आप कैसे तरीकों को छोटा करेंगे उमीत करता हूँ दोस्तो जितना भी अब तक आपको समझाया गया है सब कुछ अच्छे से समझ आ रहा होगा अगर कहीं भी कोई problem होती है तो comment करके हमें बता सकते हैं और दोस्तों अगर यह वीदियो आपको अचे लग रही है तो इसे वीदियो को लाइक करें और ज़्यादवने अपने दोस्तों के साथ share करें तकी उन्हें भी पता चल सकतो है कि आप अपने time को कैसे save गार सकते हैं कैसे आप तरीके को और चोटा कर सकते हैं को तरीके पता है कि वह यह तरीका, आपको ग्राफ में थड़ाता है, टरी में थड़ाता है, सब चीजे पता है, लेकिन उसको भी थोड़ा और शोट कैसे किया जा सकता है, उनको भी यह पता चल सके, और अगर आपने अब तक हमारे चैनल, को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे सब्सक्राइब कर दें और साथी बेल आइकन के बटन को दबा लें